तो यह है हमारा question box जिसके अंदर हमने question पर्चियों के रूप में त्यार किये हैं सभी team बारी-बारी से आएगी जिसमें से team का एक member पर्ची उठाएगा और पर्ची में लिखी हुई activity करेगा दूसरे member को उस activity को पहचानना है और अंग्रेजी के अंदर English के अंदर उस activity को present participle के रूप में बोलना है speak करना है जैसा कि आज की हमारी activity है speaking with understanding चलिए शुरू करते हैं आज की activity बुलाते हैं हमारी आज की पहली team को जिसका नाम है यमुना है आज की activity आप इस बॉक्स में से पर्ची उठाए ये वेटा पर्ची में जो भी आया है वो देखिए ये देखिए दोस्तों पर्ची में जो भी आया है अब इस बच्चे ने वो acting के रूप में दरसाना है और दूसरा बच्चा उसको पहचान करके उसी acting को पर्जेंट पार्टिस्पल के रूप में उच्चारित करेगा किजिए वेटा जो भी आया आपके पास बताइए क्या है ये वर्ड वैरिग तारियां बजाएं अब आप दूसरी पर्ची उठाएंगे क्वेश्चन बॉक्स से उठाएए देखे क्या है आपके पास स्लिप में जो भी स्लिप में आया है आपने वही करके दिखाना है और आपके साथी ने उसको पहचानना है और उसका पर्जेंट पार्टिस्पल बनाना है हंजी क्या है ये वेरि गूड बहुत अच्छा जवाब तीसरा प्वेश्चन आपके लिए क्वेश्चन बॉक्स में से तीसरा प्वेश्चन उठाएंगे आप पर्ची में देखेंगे क्या आया है वेरि गूड आपने यही अक्टिंग के रूप में करना है और आपने पहचानना है वेरि गूड और यह देखिए ए टीम ने यमुना टीम ने अपने तीनों परस्मों के जवाब अश्चे से दे दिये हैं और इनको मिलते हैं स्मीर खान स्कॉरर प्लेज यमुना टीम को आज के तीनों क्वेश्चनों के जवाब सही देने पर छे पॉइंट दिये जाएं और यह हमारे स्कॉरर स्मीर खान छे पॉइंट देते हुए और यह है आज की अक्टिविटी के अगली टीम गांधी बेटा आपने क्वेश्चन बोक्स में से एक परची उठानी है और जो भी परची में लिखा होगा आपने उसको एक्टिंग के रूप में करके दिखाना है और आपका साथी जोगा उसको पहचानेगा और उसके लिए सही वर्ड का चुनाव करेगा हां जी बताईए वेरी गूड और आपका दूसरा क्वेश्चन है दूसरी परची उठाईए क्वेश्चन बोक्स में से देखिए उसके अंदर क्या लिखा हुआ है आपने जो भी आपके पास एक्टिविटी आई है वो करके दिखानी है और आपके साथी ने उस एक्टिविटी को पहचानना है और उसके लिए सही वर्ड का चुनाव करना है कीजी एक्टिंग हां जी क्या है ये वेरी गूड और आज की एक्टिविटी का आपका तीसरा क्वेश्चन उठाईए क्वेश्चन बोक्स में से देखिए पर्ची के अंदर क्या लिखा हुआ है पर्ची को दिखाना है आपने मुझे वेरी गूड आपने यही एक्टिंग करके दिखानी है और आपका साथी इस एक्टिंग को पहचानेगा और उसके लिए सही वर्ड का चुनाव करेगा हाँ जी क्या है ये वेरी गूड पहचंदर जवाब आईए आज की हमारी अगली टीम है भगत सिंग और ये हैं इसके पार्टिसिपेंट्स हाँ जी बेटा आपने क्वेश्चन बोक्स में से एक पर्ची उठानी है और उस पर्ची में जो भी लिखा होगा आपने वो एक्टिंग के रूप में करना है उठाईए पर्ची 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 में जो भी है आपने वो एक्टिंग के रूप में करना है दिखाईए पर्ची में क्या है यही एक्टिविटी के रूप में आपने करके दिखाना है कीजिए और आपके साथ ही ने इसको पहचानना है हाँ जी क्या है यह वेरी कॉड़ उठाई यह कॉश्चन उठाईए कॉश्चन बॉक्स में से अगली पर्ची दूसरी पर्ची देखिए उसके अंदर क्या आया है आपने यही एक्टिविटी करके दिखानी है और आपके साथ ही ने इसको पहचान के उसके लिए सही वर्ड बोलना है कीजिए हाँ जी क्या है यह वेरी कॉड़ आपका तीसरा कॉश्चन दो कॉश्चनों के जवाब अच्छे से दे दिये है कॉश्चन बोक्स में से तीसरा कॉश्चन उठाएंगे आप जो भी पर्ची में लिखा होगा वो एक्टिंग करके दिखानी है और आपके साथ ही ने वो पहचानना है खान जी आपके पास ही एक्टिविटी आई है तो आप इसको करके दिखाएंगे जल्दी से कीजिए खान जी अभी हम पूछते हैं इनके साथी से बताएए और ये भगतिंग टीम ने भी अपने सभी क्वेश्चनों के जवाब अच्छे से दे दिये हैं तो आप सभी को भी तीनों क्वेश्चनों के जवाब सही देने पर आपको मिलते हैं 6 पॉइंट्स